Hello guys, I open harem in hell episode 16 में आप सभी का welcome. आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा। और जो आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है टॉप manga explains, उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसी के साथ अब चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है अपना हीरो उस असिस्टेंट गर्ल को अपनी टीम में इन्वाइट करने के बाद में उसके बारे में मन में सोच रहा होता है। इस प्लेयर के इक्विपमेंट्स और टेक्निक इस जगह में जितने भी दूसरे खिलाड़ी हैं उनकी तुलना में काफी अच्छी है। हालांकि उसका कैरेक्टर बहुत अच्छा नहीं है और आज की रात सच में एक्सपीरियंस के लिए कल्टीवेट करने का बहुत सुनहरा मौका है अगर मैं उस लड़की के साथ में टीम बना सकूं। और इस बात को सोचते हुए बड़े एटीट्यूड में वहाँ पे खड़ा होता है। अपने हीरो जेंग जियाओ की ये बात सुनने के बाद में वो जो hot and sexy assistant girl होती है वो उसकी तरफ देखते हुए कहती है, हम टीम बना सकते हैं लेकिन मैं आपको अपनी कॉन्टेक्ट डिटेल नहीं दूंगी। आज रात के बाद मुझे दोबारा ढूंढने की कोशिश मत करना। असेसिन गर्ल की ये बात सुनने के बाद में अपने हीरो का दिल तो वहाँ पे टूट जाता है और तभी वो अपने मन में सोचता है, मैं तो प्लान बना रहा था कि परमानेंट टीम बनाया जाए। और दूसरे साइड में हमको दिखाया जाता है अपनी सुंदरी को। अपनी सुंदरी वहाँ पर उस असिस्टेंट गर्ल की इस तरह के एटीट्यूड को देखने के बाद में थोड़ा गुस्साते हुए उससे कहती है, तुम बहुत ज्यादा सोच रही हो, इतना ज्यादा सोचना बंद करो। और इस बात को कहने के साथ में ही सुंदरी वहाँ पर अपने हीरो के पास चली जाती है और उसके हाथ को लेकर अपने बलून से एकदम चिपकाते हुए बड़ा लटके झटके दिखाते हुए कहती है, वैसे मेरे आसपास होने पर वो आप में दिलचस्पी क्यों लेगा? क्या आपको दिखाई नहीं देता मैं कितनी सेक्सी हूँ? उसकी ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पर शॉक्ड हो जाता है। और दूसरे साइड में हमको दिखाया जाता है वो असिस्टेंट गर्ल वहाँ से खड़ी होके दूसरे साइड जाते हुए सुंदरी से कहती है, <laughs> ये लड़के हैं, इनकी दुम कभी सीधी नहीं होती है। चलो ठीक है, हम चलते हैं, हमारे पास कम समय बचा है। जब वो असिस्टेंट गर्ल वहाँ से चली जाती है, दूसरे साइड में हमको दिखाया जाता है सुंदरी अपने हीरो के ऊपर बहुत ज्यादा झल्ला रही होती है। तभी अपना हीरो उससे पूछता है, आखिर तुम्हें प्रॉब्लम क्या है? फिर सुंदरी वहाँ पे गुस्साते हुए उससे कहती है, मैं इस बात से बहुत नाराज हूँ कि तुम मुझसे कितना ज्यादा बेरुखा व्यवहार करते हो। चलो छोड़ो, इस बारे में ज्यादा मत सोचो। और इस बात को कहते हुए वो गुस्से में आगे की तरफ बढ़ के जाते हुए चिल्ला के कहती है, चलो ठीक है, फिर अपना काम करते हैं। उसकी इस तरह की बात को सुनने के बाद में अपने हीरो के ऊपर से फायर हो चुकी होती है, क्योंकि उसको कुछ समझ में नहीं आया होता इसका कहने का मतलब क्या है। सुंदरी की ये बात सुनने के बाद में लिटिल गर्ल को दिखाते हैं, वो अपने हीरो को छेड़ते हुए उससे कहती है, मैं इस बात से बहुत नाराज हूँ कि आप मेरे साथ कैसा बेरुखा व्यवहार करते हैं। चलो छोड़ो, इस बारे में ज्यादा मत सोचो। लिटिल गर्ल की ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो का मुंह बन जाता है और तभी वो कहता है, अच्छा अच्छा ठीक है, thank you बताने के लिए। और इसके ये कहने के साथ में ही हमको अर्थ ड्रैगन स्प्रिंग डंजन के अंदर का सीन दिखाया जाता है।
डंजन के अंदर जाते हुए अपना हीरो सुंदरी से कहता है, अरे हाँ ये बताइए, आपने मेरे को कॉल किया था मेरी रियल वर्ल्ड में सिचुएशन जानने के लिए? हीरो की बात सुन के सुंदरी उससे कहती है, हाँ मैंने कॉल किया था, लेकिन वहाँ पर आपकी छोटी सिस्टर ने रिप्लाई दिया। फिर ये कहते हुए अपने हीरो के पास आ जाती है और उसके पास आकर कहती है, उसने कहा कि आप पहले से ही कुछ दिनों से गेम में ऑनलाइन हैं और अगर आप जल्दी नहीं उठे तो वह एम्बुलेंस के लिए कॉल करेगी। अरे मेरे दोस्त, तुम्हें काम और आराम के बीच में बैलेंस बनाना चाहिए और इस डंजन को क्लियर करने के बाद आप ऑफलाइन जाइए और थोड़ा ब्रेक ले लीजिए, ठीक है? उसकी ये बात सुनने के बाद में अपने हीरो के पसीने आ रहे होते हैं और तभी वो कहता है, हाँ हाँ ठीक है, मैं समझ गया। और ये कहने के साथ में अपने मन में सोचता है, मैं भी ऑफलाइन होना चाहता हूँ, लेकिन ये सब एक भयानक बग के कारण है। <laughs> मुझे इस चीज के बारे में उसे समझाने का मौका ढूंढना होगा। इस बात को सोचने के बाद में अपना हीरो उससे कहता है, अरे रुको, मेरे खाने के बारे में क्या? अगर मैं कुछ दिनों तक नहीं जागा तो क्या मुझे पहले ही मर जाना चाहिए? अपने हीरो की बात सुनने के बाद में सुंदरी वहाँ पे पलटते हुए कहती है, अरे हाँ, उसने कहा कि उसने पहले से ही आपके लिए इसका ख्याल रखा है और आपकी सिस्टर ने आपको सारा बचा हुआ खाना खिला दिया, इसलिए इन कुछ दिनों में आपका वजन लगभग तीस किलो बढ़ गया है। सुंदरी की ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे बहुत ज्यादा घबरा जाता है, उसका दिल एकदम बैठ जाता है, हदस जाता है वो, और अपने मन में सोचता है, क्या मेरा वेट तीस किलो बढ़ गया है? जब वो लोग वहाँ पे बात कर रहे होते हैं तभी हमको असिस्टेंट गर्ल को दिखाया जाता है। वो डंजन के गेट पे आने के बाद में उनसे कहती है, हम यहाँ पर आ गए हैं। फिर उस गेट के सामने खड़े होकर वो सबको बताती है, हम जैसे ही यहाँ से एंटर करके अंदर जाएंगे तो हमें अर्थ ड्रैगन की गुफा दिखाई देगी। अगर आप लोग जीतना चाहते हैं तो एंटर करने के बाद तुम सभी को मेरे ऑर्डर को सुनना होगा। क्या तुम सब मेरी बात को समझ गए? असिस्टेंट गर्ल की बात सुनने के बाद में जो लिटिल गर्ल होती है वो तो एकदम एक्साइटेड हो जाती है। वो कहती है, हाँ बिल्कुल मैं सुनूंगी। दूसरे साइड में सुंदरी को दिखाते हैं, वो वहाँ पर मुंह फुलाते हुए कहती है, हाँ हाँ ठीक है समझ गई। लेकिन अपना हीरो अभी भी वहाँ पर अपने तीस किलो वजन के बढ़ने के कारण बेचारा बहुत ज्यादा अफसोस में बैठा होता है, जिसको देखने के बाद में जो असिस्टेंट गर्ल होती है वो समझ नहीं पाती कि आखिरकार हुआ क्या है। और ये कहने के साथ में हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और वो लोग जैसे उस डंजन के अंदर आते हैं तो लिटिल गर्ल वहाँ पर एक्साइटेड होते हुए कहती है, वो वाओ कितनी बड़ी जगह है ये। और जब सुंदरी अंदर की तरफ आती है तो उसको बहुत ज्यादा बदबू लग रही होती है, जिस कारण से वो अपने नाक पर अपने रुमाल को रख लेती है और वहाँ पर कहती है, यहाँ पर तो बहुत बदबू आ रही है। उसकी बात सुनने के बाद में असिस्टेंट गर्ल उसको बताती है, हम्म ऐसा इसलिए है क्योंकि अर्थ ड्रैगन का जो ब्लड है वो बहुत ज्यादा बदबू करता है और उसके ब्लड को सूखने का मौका नहीं मिला क्योंकि वह फिर से रेइनकार्नेट हो गया। और इस बात को कहते हुए जैसे वो लोग सामने की तरफ जाते हैं तो हमें दिखाया जाता है अर्थ ड्रैगन को, जिसके ऊपर बहुत ज्यादा कट लगने के कारण वहाँ पर उसका ब्लड पूरी तरह से बिखरा होता है और अर्थ ड्रैगन वहाँ पर उन सबको देख रहा होता है, उसकी आंखें एकदम चमक रही होती हैं। जैसे लिटिल गर्ल वहाँ पर अर्थ ड्रैगन को देखती है तो घबरा के एकदम से अपनी गैटलिंग गन को बाहर निकाल के चिल्ला के कहती है, अरे वो यहाँ है देखो।
अर्थ ड्रैगन जब इन लोग की आवाज को, अर्थ ड्रैगन इन लोग को देखने के बाद में बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और तभी वहां पर रोर लगाता है और उसके बारे में सिस्टम विंडो बताती है earth dragon attack earth type HP 2200, attack 500, defence 600, speed 10, magic resistance 20, skill hell fire की आग को ये उगलता है और सब कुछ जला देता है और 10 सेकंड तक उसके टारगेट को डैमेज पहुंचता रहता है। सिस्टम की ये बताने के साथ में हमें दिखाया जाता है वो जो अर्थ ड्रैगन होता है वो अपने मुंह में अपनी हेल फायर फ्लेम को अटैक करने के लिए रेडी कर रहा होता है। जैसे अपने हीरो और सब लोग देखते हैं कि ये अटैक करने वाला होता है, तभी अचानक से वो उसके अटैक को वहां पे उछल के डॉज कर लेते हैं। जिस चीज को देखते हुए जो लिटिल गर्ल होती है वो उसके ऊपर बुरी तरह से अपने गैटलिंग गन से फायर करना स्टार्ट कर देती है। जब देखती है कि इसके ऊपर कोई डैमेज नहीं पड़ रहा है तभी वो गुस्साते हुए कहती है, ओहो अरे नहीं, इसकी खाल तो बहुत ज्यादा कठोर है। जैसे ही वहां पे लिटिल गर्ल ने इस चीज के बारे में बोला होता है, दूसरे साइड में अपनी असिस्टेंट गर्ल वहां पे छुप जाती है और लिटिल गर्ल से बोलती है, उसे किसी भी तरीके से लुभा कर मेरे पास लाओ, मैं उसके पेट पर हमला करूंगी, क्योंकि जब पिछली बार मेरी टीममेट साथ में थे तो हमने दो बार उसके ऊपर पेट पे अटैक किया था जिससे कि उसको डैमेज हुआ था। जब असिस्टेंट गर्ल इस चीज के बारे में बता रही होती है, दूसरे साइड में हमको दिखाया जाता है अपनी सुंदरी अपने लटके झटके दिखाते हुए उस अर्थ ड्रैगन के ऊपर अटैक करते हुए चिल्ला के कहती है, मैं अर्थ ड्रैगन के पीछे से अटैक करूंगी और उस पर प्रेशर बनाऊंगी और तुम मैंगमू इसका ध्यान खींचो अपनी ओर। लिटिल गर्ल सुंदरी की बात सुनने के बाद में वहां पर स्माइल करते हुए अटैक करके कहती है, हाँ ठीक है मैं समझ गई। जब असिस्टेंट गर्ल ने इस चीज के बारे में बताया होता है कि इसका पेट वीक पार्ट है, तभी उस चीज को सुनने के बाद में अपना हीरो वहां पर सोचने लगता है, अगर ऐसी बात है तो पहले दो राउंड में इन लोगों ने उसके ऊपर अटैक करा और उसको लगा भी, लेकिन थर्ड राउंड में ऐसा क्या हुआ जिस कारण से इसके टीममेट मर गए। फिर वो उस पल को याद करता है जब डंजन के बाहर वो असिस्टेंट गर्ल ने अपने टीममेट्स के बारे में बताया होता है, इस डंजन के अंदर हमने जब तीसरा राउंड लड़ा तो मेरे टीममेट्स सारे के सारे मारे गए। दूसरे साइड में हमको दिखाया जाता है जो अपनी सुंदरी होती है उस अर्थ ड्रैगन के पीछे आकर उसके ऊपर अटैक कर रही होती है अपनी लाइटनिंग से। तभी अपना हीरो उनकी तरफ देखते हुए सोचता है, अरे रुको, ये तो हेल का एक रियल डीमन है, इसलिए वे जब भी रेइंकार्नेट होंगे तो वो अपना डेटा रीसेट नहीं करेंगे। और दूसरे साइड हमको दिखाया जाता है जो अपनी लिटिल गर्ल होती है वो उस अर्थ ड्रैगन के ऊपर अटैक करते हुए कहती है, वो यहाँ पर आ रहा है, तुम तैयार हो जाओ। लिटिल फॉक्स के ये कहने के साथ में अर्थ ड्रैगन उसकी तरफ अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहा होता है। तभी उसको देखकर अपना हीरो मन में सोचता है, जिसका अर्थ है कि जब भी ये मरता है तो इसकी मेमोरी इसके पास होती है कि ये कैसे मरा, और ये पहले से ही जानता है कि हम उसके ऊपर किस तरह का अटैक करने वाले हैं या हम किस तरह का ट्रैप बिछाने वाले हैं। इस चीज को फील करने के बाद में अपना हीरो वहाँ पर चिल्ला के कहता है, तुम सभी लोग वहाँ पर सेफ नहीं हो, वहाँ से हट जाओ, वापस आओ। हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा और आपके लिए जो बैकअप चैनल बनाया है उस पर भी जाकर सब्सक्राइब कर लें। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
Now you look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.